Hello friends, here I am Samyak Giri और आज हम लोग जा रहे हैं NCERT Class 5 English chapter Flying Together पढ़ने। आपसे फ्रेंड्स, मैं आपसे ये पहले ये चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करें उससे पहले आप लोग बताइए, what are some of the things your parents and teachers tell you to do on time? Get up in the morning, do the homework, pack your school bag. मतलब वो कौन सी चीज़ें जो कि आपके पेरेंट्स और टीचर्स आपको मतलब करने के लिए कहते हैं। तो पहले है get up in the morning, ये पेरेंट्स कहते हैं हम लोग के। Do the homework ये टीचर कहते हैं। पैक योर स्कूल बैग ये भी पेरेंट्स ही कहते हैं। अब एक क्वेश्चन है, what happened when you didn't do as they ask you to do? तब क्या होगा जब आप उनके कहे अनुसार नहीं करेंगे? फ्रेंड्स, हम लोग को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स हम लोग के कभी भी हम लोग का बुरा नहीं चाहते हैं। पेरेंट्स हमेशा से हम लोग का अच्छा चाह, चाहते रहे हैं। तो फिर ये चैप्टर स्टार्ट करें उससे पहले यहाँ पर एक नोट है, यहाँ पर एक बात है, तो चलिए हम लोग सुनते हैं ये इन्होंने मतलब क्या है। Trees and plants are to be conserved. Discuss in class and find out which plants, creeper or trees may be harmful for existence of others. Okay, so we are going to start. Deep in a forest stood a very tall tree. पहले डीप मतलब एक जंगल के अंदर एक बहुत लंबा पेड़ था। Its leafy branches spread out like strong arms. और एक और बात आपको वो जाननी जरूरी है, एक ग्रामर से, ग्रामर से रिलेटेड, यहाँ पर लीफी है, लीफी एक डिस्क्राइबिंग वर्ड है जो कि ब्रांच को क्या कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। This tree was the home of flock of wild geese. ये जो ट्री था ये वाइल्ड गीज, जंगली गीज का घर था। अब एक और चीज़ हमें ये जाननी चाहिए, यहाँ पर गीज है G double E S E और ये गूज का प्लूरल है, प्लूरल ऑफ गूज। हमको ये जानना जरूरी है। ये सब ग्रामर की चीज़ें हम बाद में अब हम लोग के एग्जामिनेशंस में भी बहुत पूछते हैं, सिंगुलर प्लूरल। आगे पढ़ते हैं। They felt safe there.
They felt safe there उन्हें वहाँ सुरक्षित महसूस होता था। One of the geese was a wise old bird उनमें से एक जो एक जो था उसमें से एक चिड़िया, वो वाइज यानी समझदार ओल्ड यानी बूढ़ा था। वाइज यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहा है, ये एडवर्ब है, जो कि ओल्ड को डिस्क्राइब कर रहा है। ओल्ड है एडजेक्टिव और बर्ड नाउन है। He noticed the small creeper at the foot of the tree. उसने एक छोटा सा क्रीपर उसने मतलब उस पेड़ के तले उसने एक छोटा सा क्रीपर उसने नोटिस किया। Spoke to other birds about it. वो दूसरे चिड़ियाओं से उसके बारे में उसने बात की, उसने चर्चा की। You see that creeper? क्या तुम उस क्रीपर को देख पा रहे हो? He said to them, let us destroy it. चलो उसे नष्ट कर देते हैं। अब देखिए उसने ऐसा क्यों कहा। वो वैसे ही उन बाकी जवान चिड़ियों ने उससे पूछा जो कि उसके जितना एक्सपीरियंस नहीं थे। Why must we destroy it? हम क्यों उसे नष्ट करें, क्यों उसे बर्बाद करें? Asked the geese in surprise. बाकी जो गीज थे उन्होंने मतलब अचरज में पूछा कि क्यों हम इसे डिस्ट्रॉय करें। It is so small, ये बहुत छोटा है अभी। What harm can it do? ये क्या हम लोग के साथ नुकसान कर सकता है? My friends, आइए ना जी। My friends, मेरे दोस्तों, रिप्लाइड मतलब उसने रिप्लाई किया। और यहाँ पर हम लोग को ये भी जानना ज़रूरी है कि चूँकि कोई भी स्टोरी पास्ट फॉर्म में लिखी जाती है तो उसमें ईडी यहाँ पर लगा है रिप्लाई। एक्चुअली इसकी स्पेलिंग रिप्लाई एल वाई होती है, लेकिन यहाँ पर E D L I E D हुआ हुआ है। ये सब हम लोग को जानना बहुत ज़रूरी है आगे के लिए। Replied the wise old bird, and that little creeper will soon grow. और चूँकि हम भी बढ़ते हैं उसी तरह ये प्लांट्स भी एक ना एक दिन बढ़ते हैं, तो उसी तरह ये क्रीपर भी बढ़ेगा। As it creeps up this tree it will become thick and strong. जैसे जैसे इस पेड़ के पर मतलब ये होने लगेगा उस पर, तो फिर मतलब ये मोटा हो जाएगा, बहुत स्ट्रांग, बहुत ताकतवर हो जाएगा। What of that, उसका क्या? Asked the geese, what harm can a creeper do us? तो उससे वो क्या हार्म हम लोगों को कर सकता है? अब आगे हम लोग पढ़ते हैं। Don't you see, तुम देखते नहीं हो? Replied the wise old bird. यहाँ पर जो ये रिप्लाई है इसमें पास्ट फॉर्म लगा है ईडी। एक्चुअली होता रिप्लाई है R E P L Y, लेकिन इसमें ईडी लगा तो फिर ये कुक्ड की तरह एक एग्जाम्पल है, कुक्ड की तरह C double O K E D नहीं मतलब जो भी वर्ड है उसके बाद सीधा ई डी नहीं लगेगा, बल्कि यहाँ पर इसको आई करना पड़ेगा। रिप्लाई वाई की जगह आई करना पड़ेगा। किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर वाई होता है, उसे पास्ट फॉर्म में करना होता है तो उसके उसके बाद उसको आई में चेंज कर तब ई डी करना होता है। आगे पढ़ते हैं। With the help of that creeper it will be possible for someone to climb the tree. उस क्रीपर की मदद से किसी के लिए भी पॉसिबल हो जाएगा, आसान हो जाएगा उस पर चढ़ना। Hunter can come up and kill us all. कोई हंटर यानी शिकारी ऊपर आकर हम लोगों को मार सकता है। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक हिस्ट्री की बात बताता हूँ। चूँकि ये पंचतंत्र से एक स्टोरी है और उस टाइम में हंटर्स का बहुत चलन था, मतलब उस टाइम में हंटर्स हो ना हो, अभी वाले मॉडर्न हंटर की यहाँ बात नहीं है। फ्रेंड्स, बहुत पहले इस हम लोग को ये जानने की मतलब बाद में सिक्स में ये सब के बारे में पूछेगा कि जो हंटर्स थे वो सबसे पहली बार नर्मदा घाटी यानी नर्मदा वैली से ही, मतलब इंडिया में सबसे पहली बार स्किल हंटर्स और गैदरर्स थे। वहीं से मतलब हंटर्स स्टार्ट हुए हम लोग के इंडिया भर में। और चैप्टर टू में आप लोग को हिस्ट्री के पता चलेगा क्लास सिक्स के कि ये काम आसान नहीं होता था। इसमें कई जानवर बहुत हम लोग से तेज भागते थे, तो कई जानवर हम लोग से कई गुना ज़्यादा स्ट्रांग होते थे। उनका शिकार करना बहुत आसान काम नहीं था। आगे पढ़ते हैं। Hunter can come up and kill us all. Next page पर। Well there is no hurry, कोई ज़्यादा जल्दीबाजी, कोई ज़्यादा जल्दी नहीं है। दे रिप्लाइड, उन्होंने रिप्लाई किया। यहाँ पर दोबारा यहाँ ईडी है। The creeper is very small, creeper बहुत छोटा है। It would be pity to destroy it now. और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग को एक और चीज़ जानने की ज़रूरत है। मैंने देखा है कई लोग मिस्टेक में जो पास्ट फॉर्म में चूंकि स्टोरी लिखी जाती है तो ये बात सही है, story is written in past form, but उसके अंदर अगर कोई कन्वर्सेशन है, जैसे मान लिया किसी आदमी का नाम है ए, वो कुछ कह रहा है तो फिर वो प्रेजेंट में ही कहेगा। अगर वो पहले की बात बता रहा है तो भले वो पास्ट में कहे, लेकिन अभी अभी के समय की बात बता रहा है तो फिर वो प्रेजेंट में कहेगा। वहाँ यहाँ पर हम लोगों को पास्ट में यूज़ नहीं करना है। Destroy the creeper while it is still young. अभी आप लोग इसे डिस्ट्रॉय कर दीजिए क्योंकि अभी छोटा है। द ओल्ड बर्ड एडवाइस, उसने एडवाइस दिया। It is tender and you can cut it easily. अब ये सॉफ्ट है, मुलायम है और आप लोग अच्छे से इसे कट कर सकते हैं।
Later it will become hard and you will not be able to cut it. बाद में ये जब हार्ड हो जाएगा, बहुत रफ हो जाएगा, तो फिर आप लोग नहीं काट पाइएगा। Will see, will see, देखा जाएगा, देखा जाएगा, चिड़ियों ने कहा लापरवाही से। But they did not destroy the creeper, लेकिन उन्होंने उस क्रीपर को डिस्ट्रॉय नहीं किया। They forgot the wise old bird's advice, वो उस बर्ड का एडवाइस वो लोग भूल गए। यहाँ पर फॉरगेट, फॉरगेट का पास्ट फॉर्म यहाँ पर फॉरगॉट लिखा है। ऐसे तो होता है F O R G T forget, पर यहाँ पर F O R G O T forgot लिखा है। आगे पढ़ते हैं। अब देखिए, चूंकि उन्होंने एक बड़े अपने से बड़े की बात नहीं मानी थी, वो बड़ा चिड़िया चूंकि उनका भला ही चाहता था। अब देखिए क्या अब उन लोग क्या, क्या नतीजा होगा। एज द क्रीपर ग्रू, अब क्रीपर बड़ा होने लगा। It began winding its way up the tree. अब वो अपना मतलब वाइंडिंग मतलब go in circular path, path और कोर्स, तो वाइंडिंग स्टाइल में अब वो गोल गोल उस तने पर चढ़ने लगा। Stronger and stronger it became, बहुत भी ताकतवर और ताकतवर बहुत बना। Until it was strong as a thick rope, तब तक जब तक वो एक बहुत मोटे से रस्सी जितना स्ट्रांग हुआ। One morning when the geese has gone out in search of food, a hunter came to the forest. देखिए, मैंने आपको बहुत पहले ही बताया था कि उनके लिए काम आसान नहीं होता, तो हंटर्स भी बहुत चालाक होते हैं, तो वो कई चाल चलते हैं उनको पकड़ने का। उसमें सबसे मेन चाल, उसमें सबसे मेन चाल चिड़ियाओं को पकड़ने का है। सबसे पहला, या तो वो नीचे जिस पेड़ पर वो रहते हैं उसके नीचे जाली बिछा देंगे, उसमें दाने रख देंगे। अब चिड़ियाँ उसे नोटिस नहीं कर पाएंगी, वो उसमें आ जाएंगी एंड फिनिश। उसके अलावा या तो वो ब्रांच पर ही उनके बिछा देते हैं जब वो बाहर खाने की तलाश में गए होते हैं। हंटर्स का ये प्रोफेशन ही होता है, तो उन्हें पता होता है कौन चिड़िया कब कैसे जाता है बाहर, उनका अलग टेक्निकल वे है। मैं कोई हंटर नहीं हूँ तो मुझे नहीं पता ज़्यादा। तो फिर जब वो खाने की तलाश में जब, जब गए थे चिड़ियाएँ, तो एक हंटर आया। So this is where the wise gill geese lived. अच्छा, तो ये जगह है जहाँ ये जंगली गीज रहते हैं, हंटर ने कहा। When they come back in the evening I shall catch them. जब वो शाम में आए तो मुझे इन्हें पकड़ लेना चाहिए। The hunter climbed up the tree with the help of the creeper. अब देखिए, हंटर उस क्रीपर की ही वजह से उस पेड़ पर चढ़ पाया।
He got to the top and उसके सबसे ऊपर चला गया and spread his net there और वहीं अपना नेट बिछा लिया। Then he climbed down and went away फिर वो नीचे आ गया और चला गया। In the evening the geese returned home. ज़्यादातर चिड़ियाँ शाम के ही समय में अपने घर लौटती हैं। अब आउल की अलग बात है। तो जब गीज शाम में अपने घर पर लौटे, did not notice the net. ज़्यादातर समय चिड़ियाँ नेट को नहीं नोटिस करती हैं और तभी फंस जाती हैं। As they flew into the tree, जैसे वो ट्री के अंदर गए, दे वर ट्रैप्ड, वो फंस गए। They struggled hard to get out but could not. उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया निकलने का, लेकिन नहीं निकल पाए। Help, help, cried the geese. वो चिल्लाने लगे। We are caught in the hunter's net. Oh, what shall we do? हम तो हंटर्स के, हम तो शिकारी के नेट में फंस गए, अब हम लोग क्या करेंगे? आगे देखिए, अब गीज ने कहा, don't make a fuss now. इसका मीनिंग है अब ज़्यादा बकबक मत मचाओ। वाइज ओल्ड बर्ड ने उसने कहा, long ago I told you to destroy that creeper. बहुत पहले मैंने कहा था कि इसको नष्ट कर दो, बट यू डिड नॉट, नहीं किया तुमने। Now see what has happened. अब देखो क्या हो गया। Tomorrow morning the hunter will come back and kill us all. अब बस काम ही क्या है, अब फंसे रहो और हंटर आएगा कल और हम लोग को ले जाएगा। We were foolish, हम बेवकूफ़ थे। Wept the birds. We are very sorry we did not listen to you. Please tell us what to do. अब चिड़ियाओं को पछतावा हो गया कि उन्होंने गलती की है। उन्होंने पूछा कि बताइए हम लोग क्या करें, हम बहुत मतलब माफ़ी, दिल से माफ़ी, मतलब दिल से माफ, मतलब दिल से सॉरी हूँ हम हैं हम लोग, दिल से पछतावा हो रहा है हम लोगों को। अब आप ही बताइए कि प्लीज़ हम लोग क्या करें। देन लिसन केयरफुली. अब ये एक्सपीरियंस था चिड़िया, और उसने कहा, अब उसने दूसरी उपाय बताई। देन लिसन केयरफुली, अब सुनो। रिप्लाइड द वाइज बर्ड, उसने रिप्लाई किया। यहाँ पर भी ईडी है। When the hunter comes you all must pretend to be dead. यहाँ पर बच, यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर कम्स है, तो कम्स ये फ्यूचर के लिए कहीं भी यूज किया जाता है, और ना पहले, पहले मतलब पास्ट में, पास्ट में यहाँ पर went हो जाएगा, इसकी जगह went हो जाएगा।
Pretend to be dead. Just lie still. जब हंटर आए तो सब एकदम मरे हुए चिड़ियाओं की तरह एक्टिंग करना। और कैसे करना? बस बिना हिले डुले लेटे रहना। The hunter did not want will not want dead bird. शिकारी मरे हुए चिड़ियाओं नहीं चाहे, चिड़िया नहीं चाहेगा। He will throw us to the ground. It will then be easy for him to climb down, collect the dead birds and take take them home. फिर हंटर के लिए आसान रहेगा हम लोगों को एक वन बाय वन नीचे फेंक कर फिर नीचे आना नेट को लेकर फिर हम लोग को घर ले जाना। When last of us has been thrown down, जब हम लोग में से आखिरी जो चिड़िया रहेगा वो नीचे फेंका जाएगा, we must quickly get up and fly away. तब सीधा उठना है और भाग जाना है। In the morning the hunter came to the tree and climbed up. सुबह के समय हंटर आया और ट्री पर क्लाइंब किया, वो चढ़ा। He looked at the geese in the net. उसने उन गीज को, गूस का प्लूरल होता है, उसमें उसने अंदर देखा। They all are dead, he muttered to himself. Mutter मतलब लो टोन में बोलना, speak in a low tone. ये सब मरे हुए हैं, उसने कहा। He threw them out of the net one by one. अब जैसा वाइज ओल्ड बर्ड ने कहा था वैसे ही इसने किया, एक एक करके उसने उनको नीचे फेंका। The birds lay still until the last one has been thrown down, thrown down. वो सारी चिड़ियाँ एकदम चुपचाप बिना हिले डुले रहीं जब तक मैं आखिरी चिड़िया नीचे आई। Then all at once they got up, flapped their wings and flew away. फिर जैसा प्लान था, जैसा योजना थी, सब उठे, अपने पंख फड़फड़ाए और उड़ गए। The hunter was taken by surprise. Hunter एकदम चौंक गया क्योंकि उसके साथ धोखा हुआ था। From top of the tree he watched all the geese fly away. फिर ऊपर से सारी गीज को वहाँ से उड़ता हुआ देखने लगा। और फ्रेंड्स हम लोग को इसके राइटर के बारे में पता करना चाहिए, क्योंकि मतलब थर्ड तक किसी भी स्टोरी के राइटर या पोएट का नाम याद करना ज़्यादा ज़रूरी नहीं रहता था, क्योंकि केवी में तो और नहीं, लेकिन फोर्थ और फिफ्थ से फिर ये ज़रूरी नेसेसरी हो जाता है राइटर का भी नाम याद रखना। कई क्वेश्चन इस पर पूछ देते हैं। I am experienced, मुझे एक्सपीरियंस है, इसीलिए इनके राइटर के बारे में पता करना चाहिए। हालांकि पंचतंत्र से है तो यहाँ मतलब किसे, किसने इसे प्रस्तुत, किसने इसे प्रेजेंट किया है वो हम लोग पता करते हैं। It is presented by Shiv Kumar. Panchatantra किसने लिखा है और वो तो अभी फिलहाल मुझे नहीं पता, लेकिन इसे प्रेजेंट यहाँ पर कि कौन लाया है तो वो शिव कुमार हैं। Adapted from stories from Panchatantra से अडेप्ट किया गया है। वाइज ओल्ड बर्ड, अब पंचतंत्र में इसका नाम था वाइज ओल्ड बर्ड, लेकिन यहाँ पर इसका नाम चेंज कर कर फ्लाइंग टुगेदर कर दिया गया। अब फ्रेंड्स हम लोग इस स्टोरीज के न्यू वर्ड्स, मतलब इसके न्यू वर्ड्स अब हम लोग करते हैं। आइए अब हम लोग न्यू वर्ड्स साथ साथ स्टार्ट करते हैं। न्यू वर्ड्स Geese, plural of goose, large web-footed bird. Creeper, plant that needs support to grow, usually along a wall or a tree. Winding, go in circular spiral course. Muttered, spoken in a low tone. Flap, move wings up and down. अब आइए, अब आपने पूरा चैप्टर मेरे साथ पढ़ लिया। अब आइए मैं आपसे कुछ फ्रेंड्स, अब आपने मेरे साथ पूरा चैप्टर पढ़ लिया। अब आइए हम लोग इसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स, मतलब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ और आप लोग इसका आंसर खुद ही मन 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 में मन दीजिए। Let's read. 1. Where did the geese live? 2. Why did the old bird advise the other birds to destroy the creeper? 3. Why did the geese cry, help, help? 4. What did the hunter do when he thought that the geese were dead? 5. Why did the geese pretend to be dead? 6. Describe one incident when you got into trouble because you did not do your work on time. अब आप लोग इसका मन में ही आंसर कर लीजिए और आप लोग खुद का परफॉर्मेंस इसी को देखकर फिर आप मन में इसका आंसर कर लीजिए, फिर उसको आप चैप्टर में से चेक करिए और आप कितने मतलब सटीक हैं उससे आप अपना परफॉर्मेंस चेक कर लीजिए। That's for today. आज हम लोगों ने चैप्टर कंप्लीट किया NCERT के क्लास 5 का इंग्लिश का chapter flying together. Bye, stay home and stay safe. Thank you.